अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Katori chaat बनाने की रेसिपी, जिसका नाम सुनते ही हर किसी के मुंह में पानी आ जाता है। इसको बनाने में हमें दो तरह की रेसिपीज़ बनानी होंगी। एक हम Katori बनाएंगे और दूसरा इसके अंदर भरने के लिए बहुत ऑसम ज़बरदस्त सी chaat बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं ये बिल्कुल स्ट्रेट स्टाइल katori chaat हम किस तरह से बनाएंगे। सबसे पहले हमें एक Katori बना लेनी है। तो Katori बनाने के लिए हमें एक आटा गूंद लेना है। एक बोल में वन एंड हाफ कप लेंगे मैदा। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे सूजी यानी कि रवा। तो ये आधा कप रवा है यानी कि सूजी। और अब हम डालेंगे इसमें तेल। तो वन बाय फोर कप यानी कि चार टेबल स्पून तेल डालेंगे। आप चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ थोड़ा सा नमक डाल देंगे, तकरीबन आधा टीस्पून। और इन सभी इंग्रेडिएंट्स को पहले हाथों की मदद से अच्छी तरह से मिला देंगे। हमें इसका मोयन तैयार कर लेना है। दोनों हाथों से इस तरह से इसको मसलेंगे। इससे जो हमारी Katori बनकर तैयार होती है वो बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होती है। तो इसकी पहचान ये है कि आपका मोयन अच्छे से बन गया है। मुट्ठी में इसको इस तरह से दबा कर देखिए, अगर ये इस तरह से बन रहा है लड्डू नुमा तो समझ लीजिए कि आपका मोयन रेडी है। अब हम पानी ले लेंगे। मैंने अभी एक कप पानी लिया है और इसका हमें एक सेमी सॉफ्ट डो बनाना है। इसका जो डो होगा वो सॉफ्ट नहीं होगा, थोड़ा सा सख्त होगा और बहुत सख्त भी मत रखिएगा कि उसमें क्रैक्स आ जाएं। तो सेमी सॉफ्ट इसका डो तैयार कर लीजिएगा। अब इसको तीन से चार मिनट के लिए गूंद लेंगे। तो तीन चार मिनट अच्छी तरह से मुक्की लगाकर इसको गूंदेंगे, जिससे कि हमारा डो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, बिल्कुल चिकना हो जाएगा। अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर देंगे, जिससे कि इसकी ऊपरी परत सूखेगी नहीं। और इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्टिंग के लिए रख देंगे। हमारे आटे को रेस्ट करते हुए तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट हो गए। अब हमें इसके पेड़े काट लेने हैं। एक जो हल्का फुल्का बनाते हैं उतने बड़े आपको इसके पेड़े काटने हैं। बहुत बड़ा भी नहीं रखेंगे और बहुत छोटा भी नहीं रखेंगे। या फिर ये समझ लें जो आप पूरी बनाते हैं उससे बड़े इसके पेड़े रखिएगा, क्योंकि हमें इसको थोड़ा बड़ा बेलना होता है, क्योंकि हम इसके सेंटर में Katori भी रखते हैं, फिर सेंट जो Katori रखेंगे उसके किनारों तक इसको मोड़ना होता है। तो अगर आप छोटा रखेंगे तो फिर फोल्ड करना मुश्किल हो जाएगा। अब हमें इसको बेल लेना है। तो इसको इसी तरह से बेलिएगा जैसे कि आप फुलके बेलते हैं, यानी कि मोटा भी नहीं रखिएगा और बहुत बारीक भी नहीं करिएगा। ये देखिए इस तरह से। अब हमें इसको कांटे की मदद से प्रिक कर लेना है। इसको प्रिक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इसको प्रिक नहीं किया तो फ्राई करते टाइम आपकी कटोरियाँ फूलने लगेगी और जो Katori का असल शेप आना चाहिए वो नहीं आ पाएगा, इसलिए अच्छे से इसको प्रिक कर लेंगे। अब हम लेंगे स्टील की Katori और उसको तेल से ग्रीस कर देंगे। हर तरफ, चारों तरफ इसमें तेल लगा देंगे और इसको इसके सेंटर में रख देंगे और इस तरह से इसको फोल्ड करने लगेंगे और प्लेट्स देते हुए इसको हम Katori का शेप देंगे। तो इस तरह से प्लेट देते चलिएगा, प्लेट नहीं देंगे तो फिर ठीक से शेप नहीं आ पाएगा।
और स्टील की कटोरी यूज़ करनी है, प्लास्टिक या फिर कांच मत यूज़ कीजिएगा। तो इस तरह से प्लेट्स देते हुए हमने इसको कटोरी का शेप तो दे दिया है, लेकिन अभी हमें इसको अच्छी तरह से फिक्स करना है। तो क्या करेंगे, बहुत अच्छी तरह से हाथों से इस तरह से प्लेट्स को दबा देंगे। अगर आप प्लेट्स को ठीक से फिक्स नहीं करेंगे, अच्छी तरह से नहीं चिपकाएंगे तो फ्राई करते टाइम ये प्लेट्स खुल जाएंगी। तो बिल्कुल मेक श्योर कर लीजिएगा कि आपकी प्लेट्स अच्छी तरह से चिपक चुकी हैं। और ये जो ऊपर एक्स्ट्रा आटा है इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और इस तरह से एक छुरी की मदद से इसको हम निकाल देंगे, क्योंकि ये एक्स्ट्रा आटा है। और अंदर से इसको निकाल ज़रूर दीजिएगा, वरना कटोरी अंदर ही फंसी रह जाएगी। तो एक नाइफ़ ले लीजिएगा और इस तरह से इसको काट दीजिएगा, रिमूव कर दीजिएगा अंदरूनी हिस्सा। भूलिएगा नहीं, फिर से बोल रही हूँ, अगर भूल गए तो फिर कटोरी निकालना नामुमकिन ही हो जाएगा। तो इस तरह से कटोरी का एक शेप अच्छे से आ चुका है। एक बार फिर से मैं श्योर करने के लिए कि फ्राई करते टाइम हमारी कटोरी फूले नहीं, फिर से मैं इसको प्रिक कर लूँगी। तो फोक लेंगे और इसको प्रिक कर देंगे। मैं आपको दिखाना चाहूँगी वीडियो के लास्ट में मैं आपको दिखाऊँगी जिस कटोरी को मैंने ठीक से प्रिक नहीं किया था इस तरह से, उसका क्या अंजाम हुआ, वो फ्राई करते टाइम कितनी बुरी तरह से फूल गई थी। अब हमें कटोरी को फ्राई करना है। पहले तेल को मीडियम फ्लेम पर गर्म कर दीजिएगा और फिर गैस की फ्लेम को लोअर मीडियम कर दीजिएगा। इसके अंदर एक छोटा सा आटे का बॉल डाल कर देखिएगा, ये धीरे धीरे ऊपर आना चाहिए, एकदम से ऊपर नहीं आना चाहिए। समझ लीजिए कि आपका तेल प्रॉपर गर्म है, ठीक ठीक गर्म है। अगर आप इसको तेज़ गर्म कर देंगे तो फिर कटोरी जल जाएगी, ठीक से सिक नहीं पाएगी। अब हमने जो कटोरी तैयार करी है वो हम इसमें डाल देंगे और इसको इस तरह से तेल के अंदर तक प्रेस कर देंगे, जिससे कि जो इसके किनारे हैं, एजेस हैं, वहाँ तक ये अच्छी तरह से सिक जाए। और थोड़ी देर इसको ऐसे ही रहने देंगे, इसको हिलाए डुलाएंगे नहीं। इससे क्या होगा, ये अपना शेप ले लेगी और इसका अपना शेप लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम कटोरी बना रहे हैं तो कटोरी जैसा शेप आना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए, मैंने किसी भी चीज़ से, हैवी ऑब्जेक्ट से या नाइफ़ से, किसी भी चीज़ से इसको थोड़ा सा प्रेस करके एक जगह छोड़ दीजिएगा और एहतियात रखिएगा कि आपका हाथ ना जले। तो कोई बड़ी ऊंची चीज़ लीजिएगा, अगर ज़्यादा छोटी लेंगे तो आपके हाथ में जलन महसूस हो सकती है, गर्माहट महसूस हो सकती है। मुझे प्रैक्टिस है तो मुझे इतना फील नहीं हो रहा है, फिर भी बी केयरफुल। और आप देखेंगे जैसे जैसे ये सिकने लगेगी, ये कटोरी को छोड़ने लगेगी। थोड़ा सा तेल उठाकर इस तरह से इसके साइड्स में डालेंगे, जिससे कि बहुत आसानी से कटोरी छोड़ देगी। ये देखिए, इस तरह से डालेंगे और आप देख रहे हैं कटोरी ने, स्टील की जो कटोरी है उसको छोड़ दिया है। अब कोई चिमटा ले लीजिए या फिर कोई भी चीज़ ले लीजिए जिससे कि आप इसको निकाल पाएँ। एहतियात से निकालेगा इस पॉइंट पर, क्योंकि तेल बहुत गर्म है। और ये देखिए, आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारी कटोरी निकल गई। अब अंदर से भी ये जो तेल है इसके अंदर डाल देंगे, क्योंकि अंदर से भी हमें कटोरी को थोड़ा सा सेक लेना है। वैसे काफ़ी हद तक सिक चुकी है, लेकिन थोड़ा गर्म तेल अंदर डालेंगे तो अंदर भी अच्छा सा कलर आ जाएगा।
थोड़ा सा पलट भी देंगे ताकि तेल जो है अंदर तक चला जाए और हमारी कटोरी एकदम बढ़िया से सिक जाए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से हमारी कटोरी सिक चुकी है। बहुत ज़बरदस्त ये कटोरी बनती है और जब आप इसके अंदर चाट डालेंगे और चाट के साथ इस कटोरी को खाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। बहुत मज़ेदार ये बनकर तैयार होती है। अब जो भी तेल कटोरी के अंदर भर गया है इसको हम इस तरह से पलट कर निकाल देंगे और कटोरी को हम तेल में से बाहर निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारी कटोरी जो है अंदर तक पक गई है, अंदर तक फ्राई हो गई है। बेहतरीन कटोरी बनती है जब आप इसको इस मेथड से बनाते हैं। और मैं आपको साइड से भी दिखाती हूँ कितने अच्छे से सिकी हुई है। ये देखिए, बेहतरीन कटोरी बनकर रेडी हुई है। सेम मेथड से ये मैंने दूसरी कटोरी भी फ्राई कर ली है। तो अगर आपके पास कटोरी नहीं है या फिर आपको कुछ दिक्कत आ रही है इस तरह का शेप वाला कोई भी बर्तन लेने में, तो ग्लास तो हर घर में होता है, स्टील का ग्लास, तो आप स्टील का ग्लास भी यूज़ कर सकते हैं। बस पूरा ऊपर तक मत लीजिएगा उसको, बस थोड़ी सी ऊंचाई रखिएगा डेढ़ से दो इंच की, तो उससे भी आपकी कटोरी बहुत अच्छी बन जाएगी। और लिक्विड डो से भी कटोरी बहुत अच्छी बनती है। अगर आपको लिक्विड डो से कटोरी की रेसिपी चाहिए है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगी कि रेसिपी आपके लिए लेकर आ पाऊँ। तो इस तरह से अभी मैंने चार कटोरी बनाकर तैयार कर ली हैं और आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारी कटोरी का शेप आया है। और मैं आपको इसकी क्रिस्पीनेस भी सुनाना चाहूँगी, कितनी क्रिस्पी हमारी कटोरी बनकर तैयार हुई हैं। और अब मैं आपको दिखाना चाहूँगी वो कटोरी जिसको मैंने प्रिक नहीं किया था, प्लेट्स को ठीक से दबाया नहीं था, प्रेस नहीं किया था। तो ऐसा नहीं कि मुझे पता नहीं था, मैं जल्दबाजी में भूल गई इसको प्रिक करना और कटोरी का ये हाल हुआ। और जिस कटोरी को मैंने थोड़ा तवज्जो से बनाया, ध्यान देकर बनाया, प्लेट्स को कस के प्रेस करा ताकि वो खुले नहीं और अच्छे से प्रिक किया, तो इस तरह की बेहतरीन कटोरी बनकर तैयार हुई। अब वक्त आ गया है कटोरियों के लिए चाट बनाने का। तो एक बोल ले लेंगे और इसमें डालेंगे दो उबले हुए आलू, जिसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे उबले हुए चने। तो ये एक कप उबले हुए चने हैं। सिंपली मैंने चने लिए, उनको भिगोया और प्रेशर कुकर में पाँच सात मिनट के लिए कुक कर लिया। अब ये आधा कप मूंग की दाल है, छिलके वाली, छिलके समेत जो होती है ये वो वाली दाल है। इसको मैंने सिंपली पानी डालकर पाँच सात मिनट के लिए पकाया है। अच्छा, चाट में वेरिएशंस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जो चीज़ डालना चाहते हैं डाल लें, जो नहीं डालना चाहते हैं उसको स्किप कर सकते हैं। अब ये वन बाय फोर कप बारीक कटे हुए प्याज है, वन बाय फोर कप बारीक कटे हुए टमाटर हैं जिसके मैंने बीज निकाल दिए थे, थोड़े से हरे धनिए के पत्ते हैं। और अब हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो आधा टीस्पून मैंने नमक डाला है और वन बाय फोर टीस्पून डाल देंगे काला नमक, हाफ़ टी स्पून डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डालेंगे और हाफ़ टी स्पून डालेंगे चाट मसाले का पाउडर।
और ये दो से तीन टेबल स्पून फ्रेश दही डाल देंगे और ये एक टेबल स्पून डाल देंगे इसके अंदर हरी चटनी और अब डालेंगे इसमें लाल चटनी। ये दोनों ही चटनियाँ मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं और नई रेसिपी भी जल्द से जल्द मेरे चैनल पर आने वाली है इनकी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा, लिंक मिल जाएगा आपको। अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला देंगे। ये हमारी एक मज़ेदार सी चाट बनकर तैयार हो गई है। वैसे तो Katori में लोग अलग अलग से आलू डालते हैं, अलग से चने डालते हैं, फिर ऊपर से मसाले डालते हैं, लेकिन ये मेथड ज़्यादा अच्छा है। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, सारे फ्लेवर्स अच्छे से आ जाते हैं इससे चाट में, फीकापन नहीं रहता है। तो मैं यही प्रेफर करती हूँ, अगर आप चाट बना रहे हैं तो पहले से एक बोल में चाट बना लें, जिससे कि सर्व करना भी आसान हो जाता है। आसानी से आप उसमें सर्व करें, बहुत झंझट नहीं रहती है कि अलग अलग चीज़ें डालें, जिससे कि कुछ चीज़ें रह भी जाती हैं, हम भूल जाते हैं डालना। और इस तरह से ज़बरदस्त सी हमारी चाट बनकर तैयार है। इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप Katori बनाएं। अगर आपको सादी चाट बनानी है तो आप सिंपली ये चाट बना लें, बहुत अच्छी चाट बनती है ये। अब वक्त आ गया है असेंबलिंग का, तो Katori लेंगे और इसके अंदर हमें चाट भर देनी है। तो जितनी जिसको खानी है उस हिसाब से आप चाट भर लें। वैसे चाट तो ऐसी चीज़ है कि सबको दिल भर के ही खानी होती है। अब ये लिए मैंने पापड़ी, इसको हम थोड़ा सा क्रश करके डाल देंगे। आप इसमें जो भी डालना चाहते हैं अपने हिसाब से डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास पापड़ी होनी चाहिए या आपके पास कुछ भी ऐसा होना चाहिए जो आपके पास नहीं है। जो भी आसानी से मैसर है वो डाल लें। आप बूंदी डाल सकते हैं, पानी पूरी डाल सकते हैं या फिर चिप्स भी डाल सकते हैं इसको क्रंची बनाने के लिए। अब हम इसमें चाट वाले कुछ मसाले स्प्रिंकल कर देंगे। तो ये है काला नमक, काला नमक हम इसमें डाल देंगे। भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, या फिर आप वो मसाला भी डाल सकते हैं जो कि मैंने दही बड़े की रेसिपी में शेयर किया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप वो मसाला बना लें, बहुत मज़े का चाट का मसाला बनकर तैयार होता है। अब हम दही डाल देंगे। तो दही को बहुत गाढ़ा नहीं रखेंगे, अगर दही बहुत गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी डालकर उसको थोड़ा सा उसका कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लीजिएगा। और दही तो चाट में बहुत अच्छा लगता है, तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आपको पसंद है उस हिसाब से इसमें डाल देंगे। अब इसमें हरी चटनी डाल देंगे और साथ में डाल देंगे लाल चटनी। तो लाल चटनी जो है आप अमचूर के पाउडर से ही बना सकते हैं या फिर इमली से भी बना सकते हैं। दोनों की रेसिपी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी आप चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आपको आसानी से मिल जाएगी, जिससे कि आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। अब इसमें प्याज, टमाटर, हरा धनिया, हरी मिर्च वगैरह डाल देंगे। जो जो चीज़ें आपको पसंद है वो आप डाल लें और जो नहीं पसंद है उनको आप स्किप कर दें। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको ये डालना ही डालना है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें सब कुछ डालिएगा। और थोड़ी सी मैं इसमें चाट वाली भुजिया डाल रही हूँ। तो ये सेव भुजिया है, ज़ीरो नंबर की है, जो कि चाट में यूज़ होती है।
अब इसको प्रेजेंटेबल लुक देने के लिए मैंने थोड़े से हरे धनिया के पत्ते भी डाल दिए हैं इसमें और अनार भी डाल देंगे इसको अच्छा सा लुक देने के लिए। ये भी ऑप्शनल है, आपके पास अवेलेबल हो तो डाल लीजिएगा, नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। बहुत ज़बरदस्त बनती है, इसकी चाट भी बहुत बेहतरीन है और जो कटोरी बनी है ना वो उसका टेस्ट भी लाजवाब है। एकदम फिलिंग रेसिपी है, इसको आप खा लें तो आपको कुछ और खाने की ज़रूरत महसूस नहीं होगी। बहुत ज़बरदस्त ये बनकर तैयार होती है और बनाना थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है। कटोरी आप पहले से अगर बनाकर रख लें तो बनाना बहुत आसान है। तो जैसे कि रमज़ान आ रहे हैं तो कटोरी को आप रमज़ान आने से थोड़े दिन पहले बनाकर रख लें तो ये कटोरी इस तरह की होती हैं कि आप इनको पूरे महीने रख कर खा सकते हैं। यानी कि आप बनाकर कई सारी रख लें और जब जब आपका दिल चाहे आप बस सिर्फ चाट बनाएँ और katori chaat आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। आप ये जो कटोरियाँ हैं ना, इनको रूम टेम्परेचर पर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिएगा और पूरे महीने आप बआसानी इनको यूज़ कर सकते हैं। तो बस मैं आपको ये रिकमेंड करूँगी, रमज़ान आ रहे हैं तो पहले से बना कर रख लीजिएगा, जिससे कि आपको रोज़े में मेहनत नहीं पड़ेगी, वरना फिर रोज़े में कटोरी वगैरह बनाना काफ़ी मेहनत वाला काम हो जाता है। तो कटोरी बनाने के लिए कुछ टिप्स हैं, उनका आप ध्यान रखिएगा, कटोरी आपकी परफेक्ट बनेगी। पहला, आपको आटा जो है वो मुलायम नहीं गूंदना है, सेमी सॉफ्ट वो गूंदना है, यानी कि थोड़ा सा कड़ा होना चाहिए। और दूसरा ये, जब आप कटोरी बना रहे हो तो कटोरी को अच्छी तरह से प्रिक ज़रूर कर लीजिएगा। और तीसरा ये कि तेल आपका तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए। अगर तेज़ गर्म होगा तो फिर कटोरी बाहर से डार्क हो जाएगी और ठीक से नहीं सिकेगी, ना ही वो ठीक से क्रिस्पी हो पाएगी। और कटोरी को आप स्टोर करना चाहते हैं तो किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इसको स्टोर कर सकते हैं। पूरे महीने आप इसको यूज़ कर सकते हैं, आपको इसको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। बस ये ध्यान रखिएगा, कटोरी जब आप स्टोर कर रहे हो तो वो गर्म नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर जब वो आ जाए उसके बाद ही स्टोर करिएगा। और हाँ, कटोरी बनाते टाइम जब आप उसमें प्लेट्स डाल रहे हो ना, तो उन प्लेट्स को अच्छी तरह से प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपने हल्का हल्का ही प्रेस करा है और आप उसको तलने के लिए डाल देते हैं तेल में, तो सारी प्लेट्स खुल जाएंगी और आपकी जो कटोरी है वो फैली फैली हो जाएगी। तो बस ये सब बातें आप ध्यान रखें, परफेक्ट आपकी कटोरी बनेगी। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।